हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स हमारे क्या होता है, जब भी हम वेरिएबल में कोई वैल्यू पास कराते हैं और हमें डिफ़ॉल्ट वैल्यू देनी होती है तब वहाँ पर हम डिफ़ॉल्ट वैल्यू आर्गुमेंट का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर एग्जांपल के देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखता हूँ डेफ और यहाँ पर मैं एक बैनर क्रिएट कर रहा हूँ जिसमें मुझे एक मैसेज चाहिए। तो सबसे पहले मैं एक वेरिएबल लूँगा जो कि होगा मैसेज नेम से, और सेकंड एक मुझे बॉर्डर लेना है उसका, तो बॉर्डर को मैं डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे देता हूँ। इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होगी, माइनस का साइन इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू हो जाएगी, ठीक है, कोलन। और इसके अंदर मैं सबसे पहले ये चेक कराता हूँ कि जो मैसेज दिया जा रहा है वो कितना लंबा है और उसके हिसाब से मैं बॉर्डर की लेंथ देना चाहता हूँ। तो यहाँ पर लाइन एक वेरिएबल लिया मैंने और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, बॉर्डर को इंटू करता हूँ लेंथ से, किसकी, मैसेज की लेंथ से। जो एल ई एन है वो हमारा क्या है, एक फंक्शन है जो कि हमें लेंथ देता है किसी भी स्ट्रिंग की। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सबसे पहले प्रिंट करवा लूँगा किसको, अपनी लाइन को, क्योंकि मुझे सबसे ऊपर बॉर्डर चाहिए फिर मैसेज चाहिए, तो यहाँ पर प्रिंट करवा लूँगा मैसेज को, ठीक है। फिर मैं दोबारा से प्रिंट करवा लूँगा किसको, दोबारा से प्रिंट करवा लूँगा लाइन को। फंक्शन के बाहर आ जाएंगे और अपने बैनर फंक्शन को कॉल करूँगा। इसके अंदर सबसे पहले मैं एक मैसेज डालूँगा और यहाँ पर देखिए मैंने डाला मैसेज, ये मैंने मैसेज डाल दिया इसके अंदर, इसे सेव कराया मैंने और इसको रन कराया मैंने। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा मैसेज लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। अगर मैं इसकी जगह कुछ और लिख दूँ, यहाँ पर लिख दूँ hello friends how are you, ये मैं लिख दूँ और इसे रन कराऊँ तो आप देखेंगे hello friends how are you इस तरह से लिखा हुआ आ रहा है हमारा। और यहाँ पर देखिए डिफ़ॉल्ट वैल्यू आप पास करा सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर दूसरी वैल्यू पास कराता हूँ तो यहाँ पर अगर मैं एस्ट्रिक वैल्यू पास करा देता हूँ और इसे सेव करूँगा, इसे रन करूँगा, तो हमारी डिफ़ॉल्ट वैल्यू अब माइनस से हटके एस्ट्रिक हो जाएगी। और यहाँ पर देखिए जो भी हम आर्गूमेंट के अंदर पास करते हैं वो पोजिशनल वैल्यू पर डिपेंड करता है। यहाँ पर देखिए हेलो फ्रेंड पहले मैसेज पे आया और एस्ट्रिक आया बॉर्डर पे। अगर मैं इसकी दोनों की पोजीशन चेंज कर दूँ तो यहाँ पर देखिए आउटपुट जो है हमारा काफ़ी डिफरेंट आ जाएगा। अब hello friend, hello friends how are you यहाँ से कट कर रहा हूँ और इसको यहाँ पेस्ट करता हूँ, सेव करूँगा इसे और इसे रन करता हूँ तो आप देखेंगे कि जो हमारा आउटपुट आ रहा है वो hello friends how are you, फिर एस्ट्रिक, फिर hello friends how are you आ रहा है। क्यों हो रहा है ऐसा? यहाँ पर देखिए जो हमने पास किया है डाटा वो हमने पोजिशनल वैल्यू पे पास किया है। अगर मैं चाहता हूँ कि मैं की वैल्यू की मदद से अपने डाटा को पास करूँ तो वो कैसे करा सकते हैं, तो वहाँ पर हमें सिंपल कुछ नहीं करना है। अगर मैं इसी के जगह आगे लिख दूँ बॉर्डर, ठीक है, is equal to, और यहाँ पर लिख दूँ मैं मैसेज, is equal to, तो यहाँ पर हमें पोजीशन की चिंता नहीं करनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ पर हमने पहले से ही स्पेसिफाई कर दिया है, ठीक है। इसको रन करूँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एस्ट्रिक आया, जबकि हमने एस्ट्रिक पहले दिया था, वो मैसेज में ना जाके बॉर्डर में गया क्योंकि यहाँ पर हमने बॉर्डर कीवर्ड का यूज़ किया और यहाँ पर मैसेज की का यूज़ किया। देखिए मैसेज की में मैसेज जाएगा, बॉर्डर की में बॉर्डर जाएगा। तो यहाँ पर आप इस दो तरीके से यहाँ पर वैल्यू को पास करा सकते हैं। अब हम समझेंगे कि जो हमारा डिफ़ॉल्ट वैल्यू आर्गूमेंट है वो कब इवेल्युएट होता है, और हमारा जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू आर्गूमेंट है वो तभी इवेल्युएट होता है जब हमारा फंक्शन इवेल्युएट होता है, और फंक्शन का इवेल्युएट होता है जब वो बनता है, क्रिएट होता है। तो यहाँ पर देखिए एग्जांपल आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पर Python सेल पे आया हूँ। यहाँ पर ये क्यों आया हूँ, Python सेल पे विजुअल कोड पे क्यों नहीं रन कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ विजुअल कोड में क्या हो रहा है, जब भी मैं इसको रन कर रहा हूँ तो वो दोबारा से पूरे कोड को एग्जीक्यूट कर रहा है। मुझे ऐसा नहीं करना है, पूरे कोड को दोबारा से एग्जीक्यूट नहीं करना है, मुझे स्पेसिफिक पार्ट को ही एग्जीक्यूट करना है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले इंपोर्ट करूँगा टाइम को, ठीक है। और यहाँ पर मुझे टाइम के अंदर एक मेथड चाहिए, टाइम के अंदर सी टाइम का मुझे एक मेथड चाहिए जो कि मुझे करंट वैल्यू देगा, करंट टाइम की वैल्यू जो कि डेट और टाइम दिखा रहा है अभी आपको। फिर यहाँ पर मैं एक फंक्शन क्रिएट करता हूँ, फंक्शन शो, और यहाँ पर इसको नेम देता हूँ शो डिफ़ॉल्ट, ठीक है। और इसके अंदर एक डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट ले लेता हूँ मैं, जिसके अंदर मैं पास करता हूँ टाइम डॉट सी टाइम। ये मैंने इसके अंदर फंक्शन पास किया और यहाँ पर इसकी वैल्यू को सिर्फ सिंपल सा प्रिंट करवा रहा हूँ डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट को, ठीक है। इसके बाहर आ जाऊँगा और यहाँ पर मैं शो अंडरस्कोर डिफ़ॉल्ट को कॉल कराता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अभी वैल्यू आई 58.9, और दोबारा से कॉल कराऊँ तो 58.9, दोबारा से कॉल कराऊंगा तो 58.9। अगर मैं 2-3 सेकंड रुक भी जाऊँ उसके बाद भी जो हमारी वैल्यू आएगी वो सेम ही आएगी। अब ऐसा हो क्यों रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है, एक बार जब आपने ये फंक्शन कॉल कर दिया, ये कॉल हुआ, जब आपने इसको कॉल किया शो डिफ़ॉल्ट को, तो यहाँ पर जो हमारा डिफ़ॉल्ट वैल्यू थी, आर्गुमेंट था, वो यहाँ पर एग्जीक्यूट हो गया। एग्जीक्यूट हो गया तो उसने एक वैल्यू को सेव कर लिया। अब उसके बाद उसे कितनी बार भी कॉल कॉल कराएं वो बार बार इवेल्युएट नहीं होगा। जब एक बार वो चल गया तो उसी टाइम वो इवेल्युएट हो जाएगा। अब देखिए इस एग्जाम्पल से मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा था वो हम एक और एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर एक फंक्शन लेता हूँ मैं और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक सिंपल सा एक वैल्यू ऐड करा रहे हैं, ठीक है, ऐड स्पैम, यहाँ लिखता हूँ मेन्यू और यहाँ पर मैं एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू देता हूँ एम्प्टी एम्प्टी लिस्ट। यहाँ मैंने एम्प्टी लिस्ट दी और इसके अंदर मैं क्या करना चाहता हूँ, जो हमारा मेन्यू है उसे अपेंड करना चाहता हूँ। अपेंड करूँगा डबल कोटेशन और यहाँ पर मैं स्पैम उसमें ऐड कराना चाहता हूँ, तो यहाँ पर लिख रहा हूँ स्पैम और सिंपल इसको रिटर्न कर देंगे।
ठीक है, फंक्शन के बाहर आ गया। अब मैं यहाँ पर सबसे पहले तो एक लिस्ट बना लेता हूँ जिसके अंदर कुछ वैल्यू रख लेता हूँ। मैं यहाँ लिखता हूँ ब्रेकफास्ट में ब्रेड, ब्रेड कॉमा एक्स, ये मैंने दो वैल्यू दी। यहाँ पर मैं सबसे पहले ऐड अपने फंक्शन को कॉल करूँगा, ऐड स्पैम, ठीक है क्या, और इसके अंदर यहाँ जो वैल्यू पास कर रहा हूँ वो पास कर रहा हूँ ब्रेकफास्ट, ये मैंने इसके अंदर पास किया। तो यहाँ आप देखेंगे आप ब्रेड एग स्पैम आगे लिखा हुआ, ठीक है। अगर मैं ऐड स्पैम के अंदर कोई वैल्यू पास नहीं करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए स्पैम आ जाएगा। अगर मैं दोबारा से रन करूँगा तब भी स्पैम पे स्पैम आ जाएगा, तब भी दोबारा ऐड करूँगा तो स्पैम स्पैम स्पैम, तीन बार स्पैम आ गया। अब ये हो क्यों रहा है? यहाँ पर देखिए सबसे पहले जब हमने ये फंक्शन कॉल किया स्पैम नेम से, ठीक है, हमने मेन्यू पे ऐड कराया, अपेंड कराया स्पैम और रिटर्न की मेन्यू की वैल्यू। यहाँ पर देखिए ब्रेकफास्ट डाला मैंने ब्रेड और एग, ठीक है, ब्रेड और एग यहाँ पर मैंने पास किया मेन्यू पे, और मेन्यू पे यहाँ पर ये लिस्ट में जाके चले गया और सेकंड लाइन पे अपेंड हो गया स्पैम, तो यहाँ पर स्पैम ऐड होके आ रहा है। लेकिन जब मैं कोई भी वैल्यू पास नहीं कर रहा हूँ, ऐड स्पैम कर रहा हूँ, तो इसके क्या कर रहा है, मेन्यू पे स्पैम को ऐड कर दे रहा है, ठीक है। और जब मैं दोबारा रन कर रहा हूँ तो ये पहले ही वैल्यू को जो पहले किया हुआ है उस वैल्यू को इसने स्टोर करके रखा हुआ है। इसलिए हमारे इससे पहले वाले एग्जाम्पल में जब मैंने टाइम को यहाँ पर चलाया सो डिफ़ॉल्ट, तो उसने एक टाइम दिखाया, लेकिन मैं दोबारा चलाया तो उसने नया टाइम नहीं दिखाया। क्यों? क्योंकि वो एक बार पहले ही एग्जीक्यूट होके उसने वैल्यू सेव करा दी थी। इसलिए दोबारा जब हमने इसको चलाया तो यहाँ पर इसने वैल्यू सीधे हमें चेंज नहीं करी, यहाँ पर शो कर दी वैल्यू, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर क्या हुआ है, जब मैंने ऐड स्पैम चलाया यहाँ पर तो स्पैम एक वैल्यू ऐड हुई, दोबारा चला रहा हूँ तो पहले से एक वैल्यू स्टोर है, मैं दोबारा वैल्यू को स्टोर करवा रहा हूँ, ठीक है। तीसरी बार जब मैं चला रहा हूँ तो दो वैल्यू तो पहले से स्टोर है और एक और बार वैल्यू हमारी स्टोर हो गई है। तो जब भी आप डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट पास करें तो इन चीज़ों को ध्यान देना होगा, ठीक है, वरना आपके कोड में एरर आ जाएगा। Thank you for watching this video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेकआउट करें फ्रेंड्स, क्योंकि वहाँ पर हमने डिफरेंट डिफरेंट programming language और फ्रेमवर्क में वीडियो बना रखी है जिससे आप अपनी नॉलेज को बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हैं। Thank you watching, good bye, take care.